बुख्यमंत्री भूपेश मघेल ने भाजपा नेताओं पर साधा निशाना कहा भाजपा नेता की बेटिया करे तो लव है और दूसरे लोग करे तो जिहाद पुर्वसीयम डॉक्टर रमन सीह ने केंदरी खाद मंत्री को लिखा पत्र कहा चावल अबंटन में पांच हजार करोड रुपए की होई अनेमित्ता और राश्ट्री पार्टी का दर्जा मिलने पर आमादमी पार्टी ने मनाया जश्न प्रदिश अध्यक्षन ने कहा विस चुनाओं में 36 गड़ में होगा बड़ा बदलाओ बिलास्पूर में मुख्यमंत्री भूपेश पगेल ने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि भाजपा नेता की बेटिया करें तो लव है और दूसरे लोग करें तो जिहाद है भाजपा को यह जवाब देना चाहिए कि उनके बड़े नेता की बेटी कहा है और किस के साथ है बिलाजपूर जिले के अगलतरा में मुख्यमंत्री भूपेश पगेल ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि भाजपा प्रदेश में केवल दो मुद्धों पर चुनाव लड़ना चाहती है उनके पास धर्मांतर अड़ और संप्रदाइक्ता दो ही मुद्धे हैं वही कॉंग्रेस किसानों, मजदूरों, आदिवासी, शिक्षा, स्वास्थ और रोजगार जैसे मुद्धों पर चुनाव लड़ेगी बेमेत्रा में दो बच्चों के जगडे में मौत होई है किसी की भी मौत होना दुखत है उन्होंने कहा कि बिरनपूर मामले को लेकर भाजपा सिर्फ राजनिर्तिक रोटी सेक रही है मुख्यमत्री भूपेश वगेल ने कहा कि जिस तरह की घटना हुई है उसे रोकना हम सब की जिम्मेदारी है केवल श्यासन परशासन से यह संभव नहीं है इस मामले में साहू समाज की लोगों ने बहुत सयम से काम लिया है और जो सही चीज है उसे सामने लाकर रखा वे लोग धन्यवाद के पात्र हैं हमने उस पर करवाई भी की है 36 गड़ के पुरो मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सीह ने केंदरी खाद्यमंत्री पी यूश गोयल को पत्र लिख कर चावल अबंटन जाच की मांकी है डॉक्टर रमन सीह ने आरोप लगाया है कि कोरोना काल में गरीबों के लिए आये हुए अत्रिक्त चावल में राजसरकार ने अनिमित्ता बढ़ती है केंदरी खाद्यमंत्री पी यूश गोयल को लिखे पत्र में डॉक्टर रमन सीह ने लिखा है कि केंदर सरकार ने कोवीड महमारी के समय देश के 80 करोड गरीबों को प्रधान मंत्री गरीब कल्यार योजना के तहत प्रतिक परिवारों को 5 किलो जादा चावल उपलब्ध करवाया जो कि अप्रेल 2020 से अब तक दिया जा रहा है इस प्रकार अप्रेल 2020 से दिसंबर 2022 तक कुल 33 महीने केंदर सरकार ने राज्य को 3 करोड 80 लाख 61,540 क्विंटल अद्रिक्त चावल का अबंटन किया गया है इसके बाद डॉक्टर रमन सीह ने लिखा कि राज्य सरकार ने अप्रेल 2020 से दिसंबर 2022 की इस अवधी में गरीब परिवारों को 2,39,80,711 क्विंटल चावल बाटा है इससे ये सपश्ट होता है कि केंदर सरकार ने गरीबों के लिए जो अद्रिक्त चावल भेजा उसमें 1,50,88,839 क्विंटल चावल को नहीं बाटा गया है डॉक्टर रमन सीह ने लिखा कि इस चावल का वर्थबान में बाजार मुल्य 3,400 रुपए प्रतिक्विंटल के हिसाब से करीब 5,127 करोड रुपए होता है उन्होंने आरोप लगाया है कि राजसरकार ने इस राशे की अनिमित्ता की है उन्होंने केंद्री मंत्री से इस पूरे मामले को लेकर एक उच्चेस्तरी जाच कमेटी बनाने की मांग की है आम आदमी पार्टी को केंद्री निर्वाशन आयोग ने राश्ट्री पार्टी का दर्जा दिया है इसके बाद 36 गड़ में आप नेताओं और कारिकरताओं में उत्साह देखने को मिला रायपूर के पंचिशील नगर स्थित आपम बुख्याले में बड़ी संख्या में राश्ट्री पार्टी बनने का जश्न मनाने कारिकरता और पदाधिकारी पहुँचे उन्होंने पार्टी कारियाले से नेताजी चोक होते हुए 14 तालाब तक पद्यात्रा निकाली आम आदमी पार्टी के प्रदेश ध्यक्ष कोमल हुपेंडी ने इतने कम समय में आपको राश्ट्री पार्टी का दरजा मिलने पर इसे आम आदमी की जीत बताया है उन्होंने कहा कि केवल 10 साल पहले ही बनी पार्टी ने जनता के समर्थन से उपलब्धी हासिल की पार्टी तीन बार दिल्ली की सत्ता में आई पंजाब में भी सरकार बनाया कोमल हुपेंडी ने आगे कहा कि आम आदमी पार्टी चतिस गड़ में लगातार डोर टू डोर केंपेंड कर रही है जिससे पार्टी संगठन लगातार मजबूत हो रहा है आने वाले विधान सबाचुनाव में चतिस गड़ में एक बड़ा बदलाव होगा 36 गड़ में कुरोना संक्रमित मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है पिछले 24 घंटों में 4381 सेंपलों की जांच की गई जिन में 326 नए केस मिले हैं प्रदेश में अब एक्टिव मरीजों की संख्या 994 हो गई है बतादेए कि प्रदेश में सबसे जादा रायपूर में 44 नए केस मिले हैं कोरोना के बढ़ते आकड़ों ने स्वास्थ विभाग की चिंता बढ़ा दी है मरीजों की लगातार बढ़ते संख्या की वज़ा से अस्पतालों में मौक डिल किया गया स्वास्थ विभाग ने सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षडवाले लोगों की लगातार निगरानी करने और ऐसे मरीजों की कोरोना जाच के निर्देश दिये हैं फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही देखते रहे हैं डेवी लाइट नमस्कार